sachin Pilot जिस तरह से फ्रंट फुट पर बैटिंग कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं क्या sachin pilot ने सोच लिया है कि बचे हुए समय में सीएम नहीं बनना है। sachin Pilot ने आज एक Retweet किया। ट्वीट से ज्यादा Retweet की खबर और चर्चा होने लगे तो समझ जाना चाहिए कि मामला गंभीर है। Jairam Ramesh ने सुबह-सुबह एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा था कि न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जेसिंडा आर्डेर्न ने संन्यास लेकर शानदार काम किया है, क्योंकि भारत के मशहूर क्रिकेटर विजय मर्चेंट ने एक बार कहा था कि आपको संन्यास तब लेना चाहिए जब संन्यास लेने पर लोग पूछने लगे कि संन्यास क्यों ले रहे हो, तब नहीं लेना चाहिए जब लोग कहने लगे कि संन्यास क्यों नहीं ले रहे हो। अब जब sachin Pilot इसको Retweet करें तो मतलब समझ में आता है, और सोशल मीडिया पर यह Retweet आग की तरह फैल गया। वैसे भी हेमाराम चौधरी परबतसर में और गुढ़ा में sachin Pilot के बगल में खड़े होकर यही तो कह रहे थे कि बूढ़े कांग्रेस में सत्ता छोड़ नहीं रहे हैं, नौजवान धक्का मारकर निकालेंगे। तो क्या यह कहा जाने लगा है बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर साल के मुख्यमंत्री ashok gehlot के लिए कि संन्यास क्यों नहीं ले रहे हैं? और Jairam Ramesh ने मुख्यमंत्री ashok gehlot जब भारत जोड़ो यात्रा में जा रहे थे शामिल होने, तब ये ट्वीट कीवी प्रधानमंत्री को लेकर क्यों किया है? क्या कांग्रेस संदेश देना चाहती है अपने बुजुर्ग नेताओं को कि इज्जत से संन्यास ले लो, क्योंकि स्टेज में जिस तरह से जूनियर और पूर्व और बिना पद के नेताओं को बुलवाया गया है, राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot से के बाद राहुल गांधी के स्टेज पर एक तरह से कहें तो बेइज्जती से कम नहीं था। इसीलिए इस तरह के ट्वीट और Retweet को लेकर चर्चा हो रही है। अब लोग कह रहे हैं हो सकता है कि पंजाब के नेताओं को बाद में बुलवाना हो, इसलिए राजस्थान के मुख्यमंत्री को पहले बुलवा दिया हो। अब इसमें इज्जत और बेइज्जती की बात नहीं, मगर लोग चर्चा करते हैं। मगर sachin Pilot ने Retweet क्यों किया है, यह समझना होगा। sachin Pilot ने केवल Retweet नहीं किया है, चिट्ठी भी लिख मारी है। और कहां? हनुमानगढ़ को लेकर, जहां पर पीलीबंगा में वो गए थे और कल मुख्यमंत्री ashok gehlot जा रहे हैं हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के लिए। उनके जाने से पहले मुख्यमंत्री ashok gehlot के नाम प्रेम पत्र sachin Pilot ने लिख दिया है कि मैं वहां गया था, किसानों का फसल खराब हुआ है, फसल खराबा को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, उन्हें मुआवजा दिया जाए, जो भी मुआवजा बनता है, फसल नष्ट होने को लेकर किसानों ने हमसे मांग रखी है, उनकी मांग मानी जाए। Sachin Pilot ने भी पीलीबंगा के धान मंडी में ही सभा की थी और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी हनुमानगढ़ के धान मंडी में ही सभा कर रहे हैं और मंडी में अगर वो घोषणा कर देते हैं मुआवजा देने की तो ये sachin pilot की जीत है, और ना करते हैं तो भी समर्थक कह सकते हैं sachin pilot ने तो किसानों की मांग रखी है। इसलिए कह रहे हैं कि विपक्ष में खेलने में खूब मजा आता है, मगर sachin pilot की रैलियों में लोगों को जाने से कोई रोक रहा है क्या? क्योंकि गुढ़ा से, परबतसर से, पीलीबंगा से लगातार ऐसी खबरें आ रही हैं, नेता तो नेता, अधिकारी भी मना कर रहे हैं, जाना मना है। विधायकों को तो कहा ही जा रहा है कि जाना मना है क्योंकि बजट आने वाला है। मगर फिर भी जिस तरह sachin pilot Retweet कर रहे हैं, चिट्ठियां लिख रहे हैं, राजस्थान की सियासत में लगता है कि अभी दिवाली से पहले ही और होली से पहले ही जमकर राजनीतिक रंग भी फेंके जाएंगे और पटाखे भी जलेंगे। देखते रहिए राजस्थान से जुड़ी राजनीतिक खबरें rajasthan tak पर। नमस्कार।